नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे appendicitis यानी कि अपेंडिक्स की सूजन के बारे में। अपेंडिक्स हमारे राइट लोअर एब्डोमेन में एक छोटा सा organ है जो छोटी आंत और बड़ी आंत के जंक्शन पे रहता है और ह्यूमंस में इसका कोई खास काम नहीं होता, इसलिए हम इसे रूडिमेंट्री organ मानते हैं, यानी कि इसमें बॉडी में कोई भी खास फंक्शन नहीं है। appendicitis यानी इस organ की इन्फ्लामेशन हो गई है और इसके कई सारे कारण हो सकते हैं, यानी कि जब अपेंडिक्स का मुंह जो है वो जो बंद हो जाता है कि या हार्ड स्टूल की वजह से या किसी इन्फेक्शन की स्वेलिंग की वजह से, तब इसमें सूजन आने लगती है। तो अपेंडिक्स के Symptoms क्या हो सकते हैं? वेल, पेशेंट को पेन हो सकता है जो नेवल में स्टार्ट होकर राइट लोअर एब्डोमेन में सेटल हो सकता है या फिर डायरेक्टली राइट लोअर एब्डोमेन में ही स्टार्ट हो सकता है। इसके अलावा पेशेंट को फीवर होना, उसको नोजिया या वॉमिटिंग होना, उसको लूज स्टूल्स या यूरिन में इरिटेशन होना, ये भी appendicitis के Symptoms हो सकते हैं। लेट केसेस में अगर अपेंडिक्स बर्स्ट हो जाए तो पेन पूरे पेट में भी फैल सकता है। यूजुअली अपेंडिक्स यंग बच्चों में देखा जाता है, लेकिन कोई भी एज इससे इम्यून नहीं है। बहुत छोटे बच्चों से लेकर एल्डरली पेशेंट्स में भी appendicitis हो सकता है, तो ऐसा मत सोचिए कि सिर्फ यंग बच्चों में ही अपेंडिक्स की बीमारी हो सकती है। appendicitis में क्या क्या टेस्ट करते हैं? जब आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे तो डॉक्टर्स आपको एग्जामिन कर कर आपको पेट में हाथ लगाकर भी आइडिया दे सकते हैं कि आपको appendicitis की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके बाद कुछ ब्लड टेस्ट में देखा जा सकता है कि शायद जो इन्फेक्शन है वो उसमें पकड़ में आ जाए, या यूरिन में किसी किसी पेशेंट्स के थोड़ा ब्लड आ सकता है, उसमें भी appendicitis का शक पड़ सकता है। लेकिन अल्ट्रासाउंड में बहुत सारे पेशेंट्स में appendicitis का डायग्नोसिस क्लियर हो जाता है। फिर भी कुछ पेशेंट्स में अल्ट्रासाउंड में अपेंडिक्स देखना मुश्किल रहता है, तो सीटी स्कैन में ऑलमोस्ट डेफिनेटली हर पेशेंट में इसका डायग्नोसिस बन जाता है। एक बार appendicitis डायग्नोस हो गया तो डॉक्टर्स यूजुअली इसमें दूरबीन से ऑपरेशन की सलाह देते हैं। ओपन सर्जरी से दूरबीन में बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। ओपन सर्जरी में उसी एरिया यानी राइट लोअर एब्डोमेन में एक छोटा सा कट लगाया जाएगा, जिससे अपेंडिक्स को बाहर निकालकर उसे रिमूव कर दिया जाएगा। लेकिन दूरबीन से हम पेट के सेंटर में दूरबीन डालकर पूरा पेट देख सकते हैं। अपेंडिक्स के अलावा अगर कोई और प्रॉब्लम है या अपेंडिक्स अगर नॉर्मल निकल आता है तो उसके ऑल्टरनेटिव जो डायग्नोसिस हो सकते हैं, जैसे कि मैकल्स डायवर्टिकुलम फीमेल्स में कोई ओवेरियन सिस्ट हो सकता है, एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो सकता है, बहुत सारे डायग्नोसिस हो सकते हैं। तो दूरबीन से हम ऑल्टरनेटिव डायग्नोसिस भी देख सकते हैं और पूरे पेट में अगर कोई इन्फेक्शन फैल गया है तो उसे साफ़ भी कर सकते हैं। और दूरबीन के कट छोटे होने की वजह से पेशेंट की रिकवरी बहुत फास्ट होती है, कट्स में इन्फेक्शन होने का रिस्क बहुत कम रहता है। जैसे जैसे एडवांसमेंट बढ़ रही है, लेप्रोस्कोपी के अलावा हम मिनी लेप्रोस्कोपी से भी ये सर्जरीज कर सकते हैं और रोबोटिक सर्जरी से भी अपेंडिक्स की सर्जरी कर सकते हैं। तो इसकी Complications क्या हो सकती हैं? अगर टाइम रहते ही सर्जरी नहीं होती तो अपेंडिक्स की जो इन्फ्लामेशन है वो बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ सकती है कि अपेंडिक्स रप्चर हो सकता है, उसमें पस पड़ सकती है, जो गंदा पानी रप्चर होने से निकल गया है वो पूरे पेट में फैल सकता है और एक सिंपल सी बीमारी एक जानलेवा बीमारी में तब्दील हो सकती है। हमारी यही एडवाइस है कि अगर आपको ऐसे कोई Symptoms हैं तो जल्दी से जल्दी अपने डॉक्टर को दिखाइए, इससे पहले कि इन्फ्लामेशन बहुत बढ़ जाए, इन्फेक्शन बढ़ जाए, इसकी सर्जरी करवाइए और इसकी सारी कॉम्प्लिकेशन से आप बच सकते हैं। अगर आपको लगता है कि वीडियो आपके किसी काम का है तो kindly like, share and subscribe. Thank you.